नमस्कार दोस्तों, मेरे EG electric gyan यूट्यूब में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज हम टीवी के बारे में एक और ख़ास जानकारी लेकर आए हैं जो कि बरसात के मौसम में या ठंडे के मौसम में ज़्यादातर ख़राब होता है। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर ओनिडा कंपनी का फ्लैट टीवी है। कोई भी कंपनी का टीवी हो, यदि उसका एचटी लीकेज करे कहीं से तो उसको कैसे ठीक करना है, इसी के बारे में हम आज की वीडियो बनाए हैं। यदि इस तरह का एचटी लीकेज करेगा तो कैसे ठीक करना है, तो दोस्तों आपको थोड़ा सा वीडियो में मैं दिखा देता हूँ किस तरह से ये लीकेज कर रहे हैं। यहाँ पर मेन बोर्ड है, मेन बोर्ड में सप्लाई देने के बाद में देख रहे हैं यहाँ पर एचटी इस तरह का एक्सपायर करता है, लीकेज करता है, तो इसको इजी अपने घर पर ही ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के बारे में हम आज के वीडियो बनाए हैं। आप यदि मेरे इस चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल घंटी प्रेस करना ना भूलें। तो दोस्तों इसको ठीक करने के लिए कुछ करना नहीं है, मात्र दस रुपये के खर्च में इसको आप घर बैठे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर देख रहे हैं ओनिडा कंपनी का एक प्लेट टीवी है, बिल्कुल सही है, प्लेट में कोई तरह का दिक्कत नहीं है। एचटी लीकेज करने के बहुत सारा चीज़ इसमें ख़राब हो सकता है, आईसी भी ख़राब हो सकता है, आउटपुट ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो सकता है, लेकिन अभी इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जो प्लेट है बिल्कुल सही सलामत अभी बचा हुआ है। तो दोस्तों इस तरह का एचटी यदि लीकेज कर रहा है तो उसको हाथ से टच करने से पहले इसको ग्राउंड से डिस्चार्ज कर लेना चाहिए, तब उसके बाद में एचटी हाथ से टच करना चाहिए, नहीं तो इसमें बहुत ज़्यादा एक करेंट इसमें चार्ज रहता है, तो इसको डिस्चार्ज करना ज़रूरी है। तो दोस्तों डिस्चार्ज करने के बाद में इस तरह का कांचा टेप मंगा लेंगे, जो कि आपको दुकान पर, इलेक्ट्रिक दुकान पर मिल जाएगा। और जहां लगाना है उसको एचटी को अच्छी तरह से पेट्रोल से साफ़ कर लेना है। और जो कांचा टेप है, कांचा टेप के दोनों साइड में प्लास्टिक का लेप रहता है, इसको दोनों साइड से हटा देना है। और हटाने के बाद में ये बढ़ाने के बाद में बढ़ेगा। जो ये कांचा टेप है समरसेबल वायर को बैंडेज करने में काम आता है, जो कि पानी के अंदर रहता है। तो दोस्तों कांचा टेप लगा देने के बाद में, एक बार लगा देने के बाद में दोबारा यहाँ से लीक नहीं करेगा। एचटी ख़राब हो जाएगा, फट जाएगा, लेकिन कांचा टेप है, कांचा टेप में कहीं ये जो एचटी लीक कर रहा था, करंट लीकेज कर रहा था, यहाँ से करंट लीकेज नहीं करेगा। तो इस तरह से अच्छी तरह से इसको बैंडेज कर देना है। और बैंडेज करने के बाद में आप कुछ देर इसको छोड़ देंगे, उसके बाद में या आप फ़िलहाल ही इसको चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसको थोड़ा बाइंडिंग करने के बाद में हम इसको चला कर दिखा देंगे कि किस तरह से बिल्कुल सही हुआ है। और एचटी जो है, आप इस तरह का एचटी खरीदिएगा मार्केट में तो 400 के आसपास में एचटी मिलेगा। तो दोस्तों इसको लगा कर अच्छी तरह से मैंने लाइट देकर देखता हूँ। देख रहे हैं आगे में इंडिकेटर जल रहा है प्लेट में, और जो जहाँ लीकेज कर रहा था यहाँ बिल्कुल लीकेज ख़त्म हो गया है। आगे स्क्रीन पर थोड़ा दिखा देता हूँ, स्क्रीन पर लाइट आ गया है। तो दोस्तों देख रहे हैं स्क्रीन पर लाइट बिल्कुल आ गया है।
और इस तरह का यदि एच टी आपको लीकेज करे तो आप घर बैठे मात्र दस पाँच रुपये के खर्च में इसको ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ से बिल्कुल सही हो गया। और उसके बाद में मैंने इसको थोड़ा सा वीडियो दिखा देता हूँ, वीडियो चल रहा है कि नहीं चल रहा है। हो सकता है मान के चलिए एच टी लीकेज कर रहा है तो ये बिल्कुल ठीक हो गया। हो सकता है कि वीडियो के बाद में जो लीकेज है लीकेज फिर से चालू हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। और एच टी आप चाहे तो बदल भी सकते हैं, लेकिन खर्चा ज़्यादा लगेगा। तो दोस्तों स्क्रीन पर तो लाइट आ गया, लेकिन इसको वीडियो चलाकर थोड़ा दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख रहे हैं वीडियो बिल्कुल सही दिखा रहा है, साउंड भी दे रहा है। यहाँ पर साउंड बढ़ाने के बाद में साउंड भी बढ़ रहा है। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से फिर मिलते रहेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।